हाय दोस्तों, welcome back to our channel Lets achieve excellence. आज हम पढ़ने वाले हैं Sp&cc में सीसी का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है correspondence with government departments, public services and local organisations. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस चैप्टर का हेडिंग समझ लीजिए कि क्या है। तो अगर आपको किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, किसी भी public services देने वाले से या फिर लोकल ऑर्गेनाइजेशन के साथ बात करना है थ्रू लेटर्स, तो आप कैसे कर सकते हो, वो सब इस चैप्टर में दिया हुआ है। तो यहाँ पर इंट्रोडक्शन में दिया हुआ है कि बिजनेस वालों को हमेशा गवर्नमेंट department या पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज वालों से या फिर लोकल institution वालों से बात करना ही पड़ता है। तो बिजनेस वाले इनसे किस तरह से कम्युनिकेट करते हैं, वो कम्युनिकेट करते हैं थ्रू लेटर्स। तो आखिर उन लेटर्स को किस तरह से लिखना है, वो कैसे होने चाहिए, वो सब हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। बट ये बात तो हमें ध्यान में रखनी है कि हम जो लेटर लिख रहे हैं वो रूल्स और रेगुलेशन के हिसाब से हो, वो एकदम क्लियर लैंग्वेज में होना चाहिए। और ये लेटर लिखने का मेन पर्पस क्या होता है कि उन्हें तुरंत से तुरंत रिप्लाई मिल सके, इसलिए वो ना फ़ोन से बात करना पसंद करते हैं ना ही किसी और चीज़ से, बट लेटर से। तो ये आपको तीन पॉइंट दिख रहे होंगे। तो अगर आपको गवर्नमेंट department से करस्पॉन्ड करना है, यानी कि उनसे लेटर के थ्रू बात करना है, तो आप कैसे कर सकते हो वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और ये जो बी है इसे हम सेकंड पार्ट में देखेंगे और जो सी है उसे थर्ड में। तो सबसे पहले आता है हमारा पहला टॉपिक। अब देखिए, कॉमन पीपल हो या फिर बिजनेस हो, सबको गवर्नमेंट department से बात करना ही होता है, कुछ ना कुछ इशू आना ही है तो बात तो करना ही पड़ता है। मोस्टली क्या प्रॉब्लम आता है तो देखिए नीचे पॉइंट बना के लिखा हुआ है। अगर आपको कोई टेलीफोन का प्रॉब्लम आ गया या फिर कुछ पार्सल वार्सल का प्रॉब्लम आ गया या फिर रेलवे पार्सल का प्रॉब्लम आ गया या इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का कुछ प्रॉब्लम है तो वो आ गया, या फिर आपको अगर टैक्स का कोई प्रॉब्लम है वो आ गया, तो इन सारे केस में आप क्या करोगे, लेटर लिखोगे। तो चलिए देखते हैं कि लेटर हम कैसे लिखेंगे। सबसे फर्स्ट लेटर ये है कि अगर आपको पोस्ट एंड पार्सल department वालों को एक कंप्लेंट लेटर लिखना है तो आप कैसे लिखोगे। तो यहाँ पर भगवती ट्रेडर्स को कंप्लेंट करना है, इसलिए वो लोग ने लेटर लिखा है, इसलिए सबसे ऊपर भगवती ट्रेडर्स ऐसा लिखा हुआ है। राइट साइड में भगवती ट्रेडर्स ने अपना एड्रेस लिखा है 102 अबे हब चैम्बर्स, मोटा बाजार, गोधीरा, और फिर एक लाइन छोड़ के डेट लिखा है। लेफ्ट साइड में भगवती ट्रेडर्स ने अपना फ़ोन नंबर और ईमेल नंबर लिखा है और जस्ट नीचे अब वो लोग किसको लेटर लिख रहे हैं? पोस्ट मास्टर को लिख रहे हैं। अगर आपको याद होगा तो पिछले चैप्टर में जब हम बैंक को लेटर लिखते थे तो द मैनेजर लिखते थे, बट यहाँ पर हम पोस्ट एंड पार्सल department वालों को लेटर लिख रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हम लिख रहे हैं द पोस्ट मास्टर और फिर वो पोस्ट department का एड्रेस, फिर सब्जेक्ट की complaint regarding irregular distribution of post and parcel. फिर उन्होंने लेटर को स्टार्ट कर दिया है सर बोल के। आप चाहो तो डियर सर, रिस्पेक्टेड सर भी लगा सकते हो। अब चलिए कंटेंट देखते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। तो ये कह रहे हैं कि बहुत साल हो गए और हमने आपके department के सर्विसेज भी लिए हैं और हमें बहुत अच्छा लगा है क्योंकि आपकी वजह से ही हमारा बिजनेस स्मूथली रन हो पा रहा है। लेकिन कुछ समय से हमें हमारे जो पार्सल है वो टाइम पे नहीं मिल रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे बिजनेस पे बहुत ही ज़्यादा बुरा असर हुआ है। हमें टाइम पे हमारे गुड्स नहीं मिलते हैं, जिसकी वजह से हम अच्छे से डिसीजन नहीं ले पाते हैं। हम बहुत ज़्यादा चिंता में हैं क्योंकि हमें हमारे डॉक्यूमेंट्स जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं वही हमारे एड्रेस पे टाइम पे नहीं आते हैं। वो कह रहे हैं कि आपकी इरेगुलरिटी, आपके केयरलेसनेस की वजह से हमारे बिजनेस के रेपुटेशन पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ रहा है। तो प्लीज़ ये मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप इस बात पे ध्यान दें। और फिर उन्होंने योर्स सिंसियरली करके लेटर को एंड कर दिया है। लेटर लिखा किसने है? विश्वास सोनी ने। तो इसी तरह का कुछ कंटेंट आपको भी यूज़ करना है और लेटर लिखना है अगर कोई ऐसा लेटर आया तो। सेकेंड लेटर है एक रिक्वेस्ट लेटर जो हम टेलीफोन कंपनी को लिख रहे हैं। क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि हमें हमारे टेलीफोन बिल के अंदर एसटीडी कॉल्स के भी डिटेल चाहिए। तो यहाँ पर लेटर लिखा है जागृति शिक्षण संकुल नाम के किसी बिजनेस ने, इसलिए उनका नाम सबसे ऊपर टॉप पे लिखा हुआ है। तो सबसे पहले राइट साइड में उन्हें अपना एड्रेस लिखा है, स्टेशन रोड मोडासा, और डेट लिख दिया है। लेफ्ट साइड में अपना फ़ोन नंबर और ईमेल लिखा है और जस्ट नीचे अब वो देखिए लेटर किसको लिख रहे हैं, टेलीफोन कंपनी को, इसलिए इन्होंने यहाँ पे द सर्कल ऑफिसर लिखा है और फिर वहाँ का एड्रेस लिख दिया है। सब्जेक्ट में इन्होंने यही लिखा है कि हमें हमारे टेलीफोन बिल के अंदर एसटीडी कॉल्स के भी डिटेल चाहिए। फिर उन्होंने सर लिख के स्टार्ट कर दिया है। तो वो कह रहे हैं कि हम आपके कस्टमर्स हैं और हमें आपके सर्विसेज बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, तो हम इसके लिए आपको अप्रिशिएट कर रहे हैं। फिर वो अपने जो चिंता की बात है वो बता रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारे पास दो टेलीफोन कनेक्शन है और उन टेलीफोन का नंबर भी इन्होंने लिख दिया है। और वो ये भी कह रहे हैं कि अब हमारे पास ये फैसिलिटी भी आ चुकी है कि हम इन नंबर्स पे एसटीडी कॉल कर सके। तो वो लोग क्या कर रहे हैं, टेलीफोन कंपनी को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज़ आप क्या कीजिए कि ये दोनों नंबर्स पे आप हमें जो बिल भेजते हैं ना, प्लीज़ आप अब से हमारे एसटीडी कॉल के जो भी डिटेल्स होते हैं वो भी इसमें लिख के भेजिएगा।
और वो बोल रहे हैं कि हमारे बिजनेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और लास्ट में उन्होंने कहा है कि प्लीज़ इस पर एक्शन लीजिए, वो भी जल्दी। थैंक्स बोल दिया है। और यहाँ पर राइट साइड में योर्स फेथफुली साइन किया है मोती भाई चौधरी ने। थर्ड लेटर है एक रिक्वेस्ट लेटर, जो कि हम फिर से किसको लिख रहे हैं, टेलीफोन कंपनी को, क्योंकि हमें एक पैरेलल कनेक्शन चाहिए। तो यहाँ पे सारथी बिजनेस हाउस को शायद पैरेलल कनेक्शन चाहिए, शायद नहीं, इन्हीं को चाहिए। तो ये लोग लेटर लिख रहे हैं। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यार राइट साइड में इन्होंने अपना एड्रेस तो लिखा ही नहीं है, बल्कि वहीं पर ऊपर ही लिख दिया है। आप ऐसे भी लिख सकते हो, चाहो तो राइट साइड भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर डेट एंड यहाँ पे लेफ्ट साइड में फ़ोन नंबर, ईमेल। और अब वो टेलीफोन कंपनी में किस ऑफिसर के पास भेज रहे हैं लेटर, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के पास। और फिर उन्होंने एड्रेस लिख दिया BSNL Surat road Vapi. Subject में उन्होंने यही लिख दिया है कि हमें पैरेलल कनेक्शन चाहिए सेम टेलीफोन नंबर पे। सर बोल के उन्होंने इस लेटर को स्टार्ट किया है। तो वो कह रहे हैं कि सारथी बिजनेस हाउस वापी का एक बहुत ही ज़्यादा रेप्यूटेड बिजनेस है और ये कहाँ पर है, जीआईडीसी रोड पे है और ये दो डिवीज़न में बटा हुआ है। पहला जो इनका डिवीज़न है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव department और दूसरा है प्रोडक्शन department. अब इन दोनों में एम्प्लॉयज़ भी काम करते होंगे और इन एम्प्लॉयज़ को एक दूसरे से बात भी करना होता है ज़रूरी। पर वो अपनी प्रॉब्लम बताते हुए ये कह रहे हैं कि हमारे पास सारथी बिजनेस हाउस पे एक टेलीफोन कनेक्शन है और उन्होंने उसका नंबर भी बता दिया है। और वो कह रहे हैं कि हमें इसी टेलीफोन नंबर पे पैरेलल कनेक्शन चाहिए ताकि हम हमारे बिजनेस को और भी अच्छी तरीके से फास्टर ईजियर चला सके। और फिर वो लोग टेलीफोन कंपनी को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज़ वो उन्हें ये फैसिलिटी दे दे। और वो ये भी पूछ रहे हैं कि क्या उन्हें कुछ पे करना पड़ेगा। फिर उन्होंने थैंक्स बोला, योर्स फेथफुली बोला और लेटर लिखा था धीरज तंदान ने, जो कि इस बिज़नेस के मैनेजर है। तो फोर्थ है एक रिक्वेस्ट लेटर, जो कि हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमें हमारा डिमांड नोटिस कैंसिल करवाना है। अब इसका मतलब क्या होता है, जब भी टैक्स department वालों को हमसे टैक्स चाहिए होता है तो वो हमें डिमांड नोटिस भेजते हैं। पर यहाँ पे प्रॉब्लम ये हुआ है कि गलती से किसी ने डिमांड नोटिस भेज दिया है। तो यहाँ पे फिर से कोई बिजनेस वाले ही ये नोटिस लिख रहे हैं। बिजनेस का नाम है डैम डैम बुक स्टोर, जो कि गांधीनगर में है। इन्होंने भी अपना एड्रेस वहीं पे लिखा है, आप वहाँ पे लिखो या फिर राइट साइड में लिखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उसके नीचे आप डेट लिख दो, लेफ्ट साइड में फ़ोन नंबर, ईमेल, नीचे किसको लिख रहे हैं, इनकम टैक्स ऑफिसर को, इसलिए द इनकम टैक्स ऑफिसर और एड्रेस। सब्जेक्ट में उन्होंने लिख दिया है request for cancellation of demand notice.
सर बोल के लेटर स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर कंटेंट में इन्होंने ये लिखा है कि 10 साल हो गए और हम गांधीनगर में अपना बिजनेस चला रहे हैं और हमारे बिजनेस का नाम है डैम डैम बुक स्टोर। और ये ये भी कह रहे हैं कि हर साल हम इनकम टैक्स रूल्स के हिसाब से इनकम टैक्स भर भी देते हैं। इन्होंने अपना पैन नंबर भी बताया है। तो अब मेन मुद्दा वो ये कह रहे हैं कि हमें सेकेंड जुलाई 2016 को एक डिमांड नोटिस आया 7600 रुपीज़ का, यानी कि उन्हें टैक्स का नोटिस आया। कौन से ईयर के टैक्स का नोटिस आया? 2015 और 16 का। लेकिन वो लोग क्या कह रहे हैं कि आपने ये जो नोटिस है वो गलती से भेज दिया है, क्योंकि इतनी तो लास्ट ईयर हमारी इनकम ही नहीं हुई थी, तो ये तो पक्का है कि इतना टैक्स आ ही नहीं सकता है। फिर वो कह रहे हैं कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर में पक्का हमारा इतना तो आया ही नहीं था, तो हम एडिशनल इनकम टैक्स क्यों भरे। और वो इनकम टैक्स वालों को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज़ आप इनकम टैक्स रिटर्न फिर से चेक कर लीजिए और आपने जो डिटेल्स हमें भेजे हैं वो भी चेक कर लीजिए। योर्स फेथफुली हर्ष पटेल, जो कि ओनर है। यहाँ पे एनक्लोजर में इन्होंने लिखा है copy of income tax return. Enclosures मतलब वो डॉक्यूमेंट होता है जो हम लेटर के साथ भेजते हैं। अब फिफ्थ और इस वीडियो का लास्ट लेटर आता है। लेटर अगर आपको लिखना है एक्सपोर्ट लाइसेंस पाने के लिए तो आप कैसे लिखोगे? तो यहाँ पर जो बिजनेस है उसका नाम है क्वालिटी मशीन हाउस और उन्हें ही एक्सपोर्ट लाइसेंस चाहिए। तो उन्होंने राइट साइड अपना एड्रेस लिखा है, डेट लिखा है, लेफ्ट साइड उन्होंने अपना ईमेल, वेबसाइट, फ़ोन नंबर लिखा है। और वो लेटर किसको भेज रहे हैं? Joint director general of foreign trade को, इसलिए उन्होंने उनका नाम लिखा है जो कि इंडिया में है और फिर उनका एड्रेस इन्होंने लिख दिया है। सब्जेक्ट में इन्होंने लिख दिया है कि इन्हें एक्सपोर्ट लाइसेंस चाहिए, सर बोल के स्टार्ट किया है। तो अब वो कंटेंट में ये लिख रहे हैं कि हम मशीन के बहुत लार्ज प्रोड्यूसर है और हम मैन्युफैक्चरिंग करने का काम करते हैं, हम नोटबुक और बुक प्रिंट करते हैं दस साल से, और अब तो इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा आती जा रही है, दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है इवन इन फॉरेन कंट्रीज़। तो वो कह रहे हैं कि हमें हमारे मशीन को बेचना है एब्रॉड, जिसके लिए हमें एक्सपोर्ट लाइसेंस की ज़रूरत है। फिर वो लोग ये भी कह रहे हैं कि हम आपको कुछ डिटेल सबमिट कर देते हैं और कुछ डॉक्यूमेंट्स भी सबमिट कर देते हैं। आप यहाँ पे एट डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट्स उन्होंने जमा भी कर दिया है। जमा कर दिया है मतलब इस लेटर के साथ अटैच कर दिया है। फिर लास्ट में वो कह रहे हैं कि प्लीज़ आप जल्दी से हमें एक एक्सपोर्ट लाइसेंस दे दीजिए। योर्स फेथफुली मूलचंद रूपानी, जो कि ओनर है। एनक्लोजर में लिखा है एस एबो, यानी कि ये सारे डॉक्यूमेंट जो आपको लेटर में दिख रहे हैं। चलिए वीडियो को करते हैं and. Thanks for watching this video till end and bye bye, tata and out.